नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के आज के वीडियो में हम ये जानने और समझने की कोशिश करने वाले हैं कि अगर कोई ज़रूरत से ज़्यादा पलकें झपका रहा है, जब कभी ना चाहते हुए भी आपकी आंखें बहुत ज़्यादा झपकने लगती है, तो इसके पीछे क्या कारण है और इसका क्या समाधान है। और ये चीज़ें समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Sunil Kumar Singh, जो कि बिहार के सबसे जाने माने नेत्र से जुड़े हर एक रोग के विशेषज्ञ हैं। तो Doctor Saheb, सब सबसे पहले नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। Doctor Saheb, अक्सर लोगों के साथ ये समस्या होती है कि वो नहीं चाहते हुए भी बहुत ज़्यादा अपनी पलक झपकाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है?
देखिए, आम तौर पे देखा गया है कि बच्चों में जो मरीज लेके आती हैं माताएं, वो बच्चों के बारे में कहती हैं कि ये पलक झपकाते रहता है। तो उसके कारण ये होते हैं कि बच्चों में बच्चे लैपटॉप, मोबाइल, फ़ोन पे पूरा घुसे रहते हैं, आंख उनकी खुली रहती है और पलक झपकाते हैं, उसमें आने की आदत बनती है और धीरे धीरे करते करते ये आदत बन जाती है। तो उनको तो एक हैबिट बन जाएगी, तो बाद में वो ठीक भी होने पर वो हमेशा पलक झपकाते रहेंगे। तो हैबिट के लिए हम लोग उनको क्या करते हैं कि बच्चे की माताओं को कहते हैं कि भाई इनको मोबाइल वगैरह से दूरी मेंटेन कराएं और ये आदत को बदलाव करें। लेकिन कुछ तकलीफ़ें होती हैं जिसमें कि रेकरेंट ब्लिंकिंग ऑफ आईलिड होता है। मुख्यतः उसका कारण होता है ड्राई आई, आंखों में सूखापन। तो ये जो जीवन शैली है, आधुनिक जीवन शैली में फ़ोन का, लैपटॉप का, कंप्यूटर का महत्व ज़्यादा हो गया है। हम लोग उस पर रहते हैं, उस पर जब रहते हैं तो एक समय गुजारने के लिए भी रहते हैं। वीडियो गेम खेलते हैं जिसमें कि आप आंखें फाड़ करके गौर से देखते हैं, इतना देखते हैं आंखें फाड़ करके कि आप उसको आंखों का जो पलक झपकाने का दर जो सामान्यतः 16 प्रति मिनट है वो घट के 4-5 प्रति मिनट हो जाता है। तो आंखों में सूखापन होता है और सूखापन होता है तो उस व्यक्ति की आदत लग जाती है आंख पलक झपकाने की। बाद में तो इरिटेशन होता है, इरिटेशन होता है, करने की शिकायत होती है तो आंखें झपकाता है वो आदमी। तो आंख झपकाने की शिकायत ड्राई का फॉलो आउट हो तो सकता है, आदत हो सकती है। और कुछ व्यक्तियों के नर्व के प्रॉब्लम में जो नर्व सप्लाई करता है तो उसमें ब्लिंकिंग होता है और ब्लेफरोस्पैज्म, आप देखेंगे वो व्यक्ति लगेगा कि वो आंख मार रहा है, वो व्यक्ति लगेगा कि उसका वो अननेसेसरी वहाँ के नर्व में डिस्चार्ज होता है और वो आंखें झपकाता है। तो वो एक न्यूरो समस्या की भी होती है, उस कारण से भी होता है। इसके अलावा जो हमने कहा कि स्ट्रेस से, स्ट्रेस में वो आदतें हो जाती हैं आंखें झपकाने की, वो स्ट्रेस में रहेगा, आंख में भारीपन रहेगा, आंख में सूखापन रहेगा। इन सब चीज़ों को बचने के लिए वो आंखें झपकाने की आदत होती है और आंखें झपकाने से वो करने वो करने अब इसका उपचार क्या है? तो उपचार तो पहले है कि आप ये पता कर लें कि आंखें झपकाने का कारण क्या है।
तो कारण में अगर आप ये देखते हैं कि कारण में अगर आंखों का सूखापन है तो उस, उसको कहिएगा मुख्य व्यक्ति को कि आप मोबाइल, लैपटॉप, फ़ोन का कम से कम इस्तेमाल करें और अगर इस्तेमाल करें तो इंटरमिटेंट यूज़ करें। हर घंटे पर आप हट जाएं और पानी से आंख को धोएं और आंख बंद करके रहें, फिर इस्तेमाल करें। दूसरा कि अगर आपको पलक झपका या तो कॉन्शियसली उसको रोकें, आप रोकें कि भाई आदत ना बन जाइए पलक झपकाने की, ये सब करें। लेकिन इसके साथ ही अगर आपको लगता है कि नर्व के कारण में ब्लेफरोस्पाज्म वगैरह हो गया है तो चिकित्सक से राय ले लें। वो चिकित्सक एंटी एंजाइटी की दवा भी देगा, स्ट्रेस की दवा भी देगा। और स्ट्रेस कम होने से भी अगर कम नहीं होगा तो उसके लिए जो आते हैं आजकल के इंजेक्शन वगैरह, बॉटुलिनम इंजेक्शन वगैरह, वो दी जाती हैं। एसेंशियल ब्लेफरोस्पाज्म बहुत ज़्यादा हो जाए, पलक झपकाने की आदत दोनों आंख से एक आंख में हो जाए, वो अनसाइटली लगे, कॉस्मेटिकली अच्छा नहीं लगे, तो आप उसको इंजेक्शन दे के भी करेक्ट कर सकते हैं। तो आँख झपकाने की एक सामान्य समस्या है जिसका कि मुख्यतः कारण ड्राई आई है, आंखों का सूखापन है। आँख सूखापन ना रहे इसके आप हर संभव प्रयास करें। और इसके साथ ही आप अगर देखें कि अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो आप न्यूरोफिजियोलॉजिकल कारण भी कर लें उसको, ताकि आप उसको आप उसको वहाँ पे नर्व का अगर प्रॉब्लम है तो न्यूरोफिजिशियन भी देखेंगे, स्ट्रेस ठीक करेंगे, नर्व का अगर उपचार करने पर करेंगे और आप आंखों के पलक झपकाने की चीज़ों से निजात पा सकेंगे।
जी। उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन सारी बातों को ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।